स्वागत हैं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में इस वीडियो में मैं इस बात पर चर्चा करना चाहता हूँ कि राहू और शनी के बीच में क्या संबंध है जब हम कुंडली देखते हैं तो कुंडली में हम राहू ग्रह को देखते हैं और फिर हम सबसे पहरे देखते हैं कि राहू किस राशी में बैठा हुआ है जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं राहू चार नंबर की राशी में बैठे हुए हैं यानि कि राहू करक राशी हैं बैठे हुए हैं और दूसरी चीज फिर हम बग ये देखते हैं कि राहू किस घर में बैठा है, जैसे ये घर जो है, ये कुंडली का दस्वा घर है, तो राहू जो है, कुंडली के दस्वे घर में बैठा है, उसके बाद फिर हम लोग सोचना शुरू करते हैं कि राहू जो है, वो किस प्रकार स प्रथम घर होता है यहां पर शनी बैठे हुए है तो राहु जो है वो शनी का भी फल देता है मैं दुबारा से बता दे रहा हूँ कुंडली में राहु ग्रह जो है वो शनी का फल भी देते हैं कहने का मतलब है कि राहु दसवे घर है बैठे है तो दसवे घर का फल तो मिलेगा ही शनी पहले घर में बैठे हुए है तो पहले घर का फल भी मिलेगा मतलब राहू की जब महादशा या अंतरदशा या प्रत्यंतरदशा चलेगी तो दस्वे घर और पहले घर से सम्मनित कुछ ना कुछ फल जरूर मिलेगा फल क्या मिलेगा उसके लिए हमें देखना पड़ेगा राशी क्या है ग्रह के बल किस प्रकार से हैं और भी बहुत सारी चीज़े देखनी पड़ेंगी लेकिन सबसे पहले हमें इस बात को समझना होगा कि जब भी हम राहू को देख रहे हैं तो हमें शनी को देखना होगा ये कुंडली मैंने उदाहरम के तौर पे लिए हुई मान लिजे कोई और कुंडली रहती उसमें राहू जो हैं यहां रहते हैं इस घर में अगर बैठ जाते हैं यानि की चौथे घर में तो चौथे घर का फल भी मिलता और ये शर से शनी हैं तो ये पहले घर का फल भी मिल जाता